नौ महीने। कहने को तो रजत और सुषमा की शादी को पूरे दो साल हो चुके थे, लेकिन उन दोनों के बीच कभी बनती नहीं थी। रजत और सुषमा के बीच हमेशा झगड़ा होता रहता था। इसकी वजह से रजत की माँ यानी कि सुषमा की सास शीला जी बड़ी परेशान थी। उन्हें हमेशा लगता था कि दूसरे घरों की तरह उनकी बहू और बेटे के बीच भी प्यार बना रहे और घर में सुख शांति रहे, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा था। एक दिन सुबह के वक्त, माँ मैं ऑफिस जा रहा हूँ, जल्दी से मेरे लिए नाश्ता बना दीजिए। बेटा आज मेरे पैरों में बहुत दर्द हो रहा है, तो सुषमा को बोल देना, वो तेरे लिए नाश्ता बना देगी।
अरे माँ, उसके हाथ का नाश्ता करने से बेहतर होगा कि मैं भूखा ही ऑफिस चला जाऊं।
मुझे भी कोई शौक नहीं है सुबह सुबह तुम्हारे लिए नाश्ता बनाने का। अरे जाओ जाओ, बाहर जाकर खाओ, तुम्हें तो वैसे भी बाहर के खाने का बहुत शौक है ना।
बाहर खाने का शौक नहीं है, जब बीवी को कुछ बनाना ही ना आए, उसमें कोई गुण ही ना हो, तो पति बाहर जाकर ही खाएगा ना।
मुझ में कमी निकालने से पहले जरा अपनी तरफ देख लो। तुम क्या हो, हैं? आए बड़े मेरे गुण के बारे में बात करने वाले।
अरे तुम फिर शुरू हो गए, कभी तो पति पत्नी की तरह प्यार से रहा करो। ये दिन देखने के लिए तुम्हारी शादी थोड़ी ना करवाई थी।
मम्मी जी, अगर समझाना है तो अपने बेटे को समझाओ, जब देखो तब मेरे काम में मीन मिक निकालता रहता है।
मम्मी, अगर मुझे पता होता ना कि इसका नेचर ऐसा है तो मैं कभी इस लड़की से शादी ही नहीं करता।
इतना कहकर रजत गुस्से में घर से चला जाता है। नमस्कार दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबको ट्रस्टेड ब्रांड लोटस 365 के बारे में बताना चाहती हूँ, जिसके ब्रांड एम्बेसडर काजल अग्रवाल, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, उर्वशी राउटेला है। ये सबसे पुरानी गेमिंग कंपनी में से एक है जो 2015 से भारत में एक्टिव है। यहाँ आपको क्रिकेट, फुटबॉल, टेनिस आदि के अपडेट मिलते हैं। आप यहाँ 1000 प्लस लाइव गेम्स भी खेल सकते हैं और अमेजिंग रिवॉर्ड्स जीत सकते हैं। इस प्लेटफॉर्म पर आपको बेस्ट ऑफर्स और प्रमोशंस भी मिलते हैं। साथ ही सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें seven one to one customer support है। तो आप किसका इंतजार कर रहे हैं? अभी खेलें और iPhone 13, Royal Enfield, Samsung Galaxy S22 Ultra जैसे एक्साइटिंग गिव अवेज के साथ बोनस ऑफर का लाभ उठाएं। शीला एक बार फिर अपने बहू और बेटे का झगड़ा देखकर बहुत दुखी होती है और उदास होकर बैठ जाती है। कुछ देर के बाद,
सुषमा बहू, वो मंदिर में पुजारी जी ने बहुत अच्छा सत्संग करवाया है, मैं वो सुनने जा रही हूँ। बेटा दो घंटे में आ जाऊंगी, ठीक है?
ठीक है मम्मी जी, आप जाकर आइए, मैं तब तक घर का सारा काम कर लेती हूँ।
बेटा, तुम जितनी अच्छी तरह मेरे साथ रहती हो, रजत के साथ भी रह लिया करो ना। देखो, पूरी जिंदगी तुम्हें उसके साथ गुजारनी है, मेरे साथ नहीं।
मम्मी जी, आप मेरे साथ अच्छा व्यवहार करती हैं, मेरा ख्याल रखती हैं, इसलिए मैं आपके लिए अच्छी हूँ। लेकिन आप अपने बेटे को जानती हैं ना, दिन रात मुझे बस ताने मारते रहते हैं।
मैं समझती हूँ बेटा, लेकिन अगर तुम लोग इसी तरह झगड़ते रहे तो मेरे जाने के बाद क्या होगा? मैं चैन से मर भी नहीं पाऊंगी बेटा।
मम्मी जी, आप परेशान मत होइए, अभी आप सत्संग में जाइए, इस बारे में हम बाद में बात करेंगे। कुछ देर के बाद शीला सत्संग में पहुंचती है और वहां जाकर अपनी परेशानी पुजारी जी से कहती है।
पुजारी जी, घर में सब कुछ ठीक है, बस बहू और बेटे के बीच बनती नहीं। समझ में नहीं आता कि इस परेशानी को कैसे दूर किया जाए।
ये बताओ बहन कि क्या तुम्हारे बहू और बेटे के बीच कोई बहुत बड़ा मामला है? ऐसी क्या बात है, किस बात को लेकर झगड़ते हैं दोनों?
अरे कोई बात नहीं है पुजारी जी, बस छोटी छोटी बातों पर झगड़ते रहते हैं। अगर ध्यान से देखा जाए ना तो कोई बड़ी बात तो है ही नहीं जिसके लिए उन दोनों को झगड़ा करना पड़े।
उन दोनों की कोई संतान है या नहीं? और शादी को कितना वक्त हुआ?
शादी को तो दो साल से ऊपर हो गए पुजारी जी। संतान तो तब होगी ना जब दोनों एक दूसरे के साथ प्यार से बैठकर बात करेंगे। अब वो तो एक दूसरे की शक्ल तक देखना बर्दाश्त नहीं करते।
देखो, अगर तुम अपने बहू और बेटे की जिंदगी अच्छी करना चाहती हो तो तुम्हें अपने बहू और बेटे को इस बात को समझाना होगा कि वो एक संतान को जन्म दे।
पुजारी जी, क्या इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक हो जाएगा। हमारे ग्रंथों में भी कहा गया है कि जब एक संतान जन्म लेती है तो वो अपने माता और पिता के बीच के संबंध को पहले से ज्यादा मजबूत कर देती है। मेरी बात मानो और देखना, कुछ ही दिन में तुम्हारे घर में खुशहाली होगी।
शीला अपने घर लौट आती है और रजत और सुषमा को अपने पास बुलाती है।
क्या हुआ माँ, क्या बात करनी है?
देखो बेटा, तुम दोनों की आपस में बनती नहीं, ये बात मैं अच्छी तरह समझती हूँ, लेकिन अब मैं चाहती हूँ कि मुझे एक पोता या पोती दे दो। तुम्हें झगड़ना है तो तुम झगड़ो, कम से कम मेरा बुढ़ापा तो अपने पोते पोती के साथ अच्छे से गुजर जाएगा।
मम्मी जी, आप कैसी बात कर रही हैं? जो इंसान मुझसे प्यार से बैठकर बात नहीं कर सकता, उसके साथ बच्चा पैदा करना।
अरे माँ, आप बेकार की जिद करो ही मत, ऐसा कुछ नहीं हो सकता।
शीला समझ चुकी थी कि उसकी समझाने का कोई फायदा नहीं होने वाला। और फिर अगले दिन।
आ, मेरे सीने में बहुत तेज दर्द हो रहा है, मुझे डॉक्टर के पास ले चलो। ऐसा लगता है अब मैं बचूंगी नहीं, मेरी तबीयत बहुत खराब हो रही है बेटा।
अचानक से क्या हो गया माँ को? माँ, आपकी तबीयत कैसे खराब हो गई?
कुछ नहीं जानती मैं, मुझे डॉक्टर के पास ले चलो।
रजत और सुषमा शीला को डॉक्टर के पास लेकर चलते हैं।
देखिए, आपकी माँ की हालत बहुत खराब है, लगता है काफी तनाव में है और इसी वजह से उनको हार्ट अटैक भी हो सकता है। आप इन्हें खुश रखने की कोशिश कीजिए, बाकी दवाइयाँ मैंने दे दी है।
रजत और सुषमा शीला को घर लेकर आते हैं। क्या हुआ मम्मी जी, आपको किस बात का तनाव है? देखिए, अगर आप ऐसे ही परेशान रहेंगी तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा।
बेटा, अब पता नहीं मैं कितने दिन की मेहमान हूँ, बस मेरी एक इच्छा पूरी कर दो, मुझे एक पोता या पोती दे दो।
ठीक है माँ, अगर आपकी यही इच्छा है तो हम इस बारे में सोचेंगे।
धीरे धीरे शीला की तबीयत ठीक हो जाती है और कुछ ही दिनों के बाद सुषमा उसे बताती है कि वो प्रेग्नेंट है। ये सुनकर शीला बहुत खुश होती है। एक दिन सुबह के वक्त, मम्मी जी, मेरा बहुत जी घबरा रहा है, उल्टियाँ हो रही हैं, समझ में नहीं आ रहा क्या करूं, बहुत कमजोरी भी महसूस हो रही है।
क्या हुआ सुषमा, ठीक तो हो तुम? अब मैं एक काम करता हूँ, ऑफिस से छुट्टी ले लेता हूँ। वैसे भी तुम घर का काम नहीं कर पाओगी और माँ की तबीयत भी अभी अभी ठीक हुई है।
हाँ बेटा, यही ठीक रहेगा। तू ज़रा सुषमा की मदद कर दे और उसका ख्याल रख बेटा।
ये लो सुषमा, तुम कुछ खा लो, ऐसी हालत में भूखे रहना ठीक नहीं है।
लगता है पुजारी जी की बात सही साबित हो रही है। रजत अब सुषमा का ख्याल रखने लगा है।
कुछ दिनों के बाद, रजत, मुझे नींद नहीं आ रही, बड़ी बेचैनी हो रही है।
लेकिन ऐसा क्यों? तुम्हें कोई परेशानी है क्या? तुम मुझे बता सकती हो।
नहीं, परेशानी कुछ नहीं है, बस वो प्रेगनेंसी में अक्सर ऐसा होता है। सोने में भी काफ़ी तकलीफ हो रही है मुझे।
अच्छा ठीक है, तुम मेरे साथ आओ, हम थोड़ी देर आंगन में टहल कर आते हैं। बाहर की हवा खाओगी तो तुम्हें अच्छी नींद आएगी।
रजत सुषमा को लेकर बाहर आंगन में घुमाने के लिए जाता है। शीला अपने कमरे की खिड़की से देखती है।
पुजारी जी ठीक कहते थे, ये बच्चा मेरे बहू और बेटे के बीच में प्यार जरूर करवा देगा।
धीरे धीरे वक्त बीतता है और सुषमा के बच्चा होने का वक्त आ जाता है। हॉस्पिटल में सुषमा एक छोटी सी बेटी को जन्म देती है।
मुबारक हो बेटा, तू बेटी का बाप बन गया है। <laughs> देखना, आज से तेरी जिंदगी में सब कुछ बहुत अच्छा होगा।
माँ देखिए तो जरा, कितनी सुंदर बेटी है, बिल्कुल सुषमा जैसी दिखती है।
नहीं रजत, इसकी आंखें तो देखिए, ये एकदम आपकी जैसी है। बड़ी बड़ी आंखें, खूबसूरत। मैं हमेशा से चाहती थी कि मेरी पहली औलाद मेरे पति की जैसी ही दिखती हो।
सुषमा, मुझे माफ कर दो, मैंने हमेशा तुम्हारे साथ गलत व्यवहार किया, तुम्हारे काम में हमेशा कमी निकाली, लेकिन आज इतनी सुंदर बेटी देकर तुमने मेरी जिंदगी को बहुत खूबसूरत कर दिया।
मुझे भी माफ कर दो रजत, मैं भी हमेशा आपसे झगड़ा करती रहती थी, लेकिन अब हम दोनों मिलकर अपनी बेटी को बहुत सारा प्यार करेंगे।
हाँ, और उसके सामने कभी झगड़ा मत करना, वरना मेरी पोती को लगेगा कि उसके मम्मी पापा हमेशा झगड़ा करते रहते हैं।
हाँ मम्मी जी, अब हम कभी झगड़ा नहीं करेंगे। हमें समझ में आ गया है कि हम कितने गलत थे। इस छोटी सी बच्ची ने आकर मुझे और रजत को वो सिखा दिया जो कोई नहीं सिखा पाया।
भगवान भला हो गरीब पुजारी जी का। नौ महीनों में मेरे बेटे और बहू के बीच की दूरियां कम हो गई। मैं बहुत खुश हूँ।